जब आप व्हाट्सएप पर किसी को मैसेज भेजते हैं तो कैसे पता चलता है कि उस पर्सन ने आपका मैसेज देखा है या फिर नहीं देखा है? वो पता चलता है रीड रिसीट से। यानी जब भी आप किसी को मैसेज भेजते हैं तो वहाँ पर वन टिक का मतलब होता है आपकी तरफ से मैसेज चला गया है, टू टिक्स का मतलब होता है कि मैसेज डिलीवर हो चुका है, और जब वो दोनों टिक्स ब्लू हो जाएं तो इसका मतलब होता है कि उस पर्सन ने आपका मैसेज पढ़ लिया है। अब कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ बिजी होते हैं, उस टाइम रिप्लाई देने के मूड में नहीं होते, या फिर किसी का मैसेज देख के गलती से हम उसको इग्नोर कर देते हैं, या फिर कई बार जानबूझ के भी इग्नोर कर देते हैं। तो ऐसे में सामने वाले को ये ना पता चले कि हमने उसका मैसेज देख लिया है नहीं देख लिया है, यानी कैसे आप व्हाट्सएप पर अपनी जो रीड रिसिप्ट्स हैं उनको ऑफ कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। ये भी बहुत ही बेसिक, लेकिन बहुत सारे लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा था तो I thought कि इस पर एक वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. तो चलिए चलते हैं हम व्हाट्सएप पर, और व्हाट्सएप पर ये जो रीड रिसीट्स हैं कैसे इन्हें हम ऑफ कर सकते हैं ये देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम आ जाते हैं whatsapp business पर। वैसे व्हाट्सएप पर भी अगर आप यूज़ कर रहे हैं, whatsapp business नहीं यूज़ कर रहे तो भी सेम ही ये सेटिंग है। तो चाहे आप whatsapp business यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप व्हाट्सएप नॉर्मल यूज़ कर रहे हैं, दोनों में सेम सेटिंग्स होंगी। तो आपको करना क्या है, ये जो व्हाट्सएप के आगे जो है आपको थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, इन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको सेटिंग्स पर जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको प्राइवेसी नाम की एक सेटिंग मिल रही होगी। प्राइवेसी पर आप जब क्लिक करेंगे तो इसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है रीड रिसीट्स। ठीक है, रीड रिसीट्स का मतलब है कि रीड रिसीट्स जो मैंने आपको बताया जो ब्लू टिक आ जाता है that is uh, हमारी रीड रिसीट। इससे ये पता चल जाता है कि सामने वाले ने हमारे मैसेजेस देखे हैं या नहीं देखे हैं। तो अब इसको हम सिंपली ऑफ कर देंगे तो कोई भी पर्सन नहीं देख पाएगा कि हमने उसका मैसेज रीड कर लिया है या नहीं। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ है कि अगर आप किसी ग्रुप में एडेड हैं तो उस ग्रुप के लिए, लेकिन उस ग्रुप के जो सारे मेंबर्स हैं अगर किसी मैसेज को सीन कर लेंगे जो आपने भेजा है या किसी ने भी भेजा है, तो उस पर ऑटोमेटिकली रीड रिसीट्स आ जाएंगी। भले आपने ये रीड रिसीट्स ऑफ कर रखी हैं, लेकिन ग्रुप्स के लिए ये काम नहीं करती हैं। तो बस ये चीज़ आपको थोड़ी सी याद रखनी है, ऐसा ना हो किसी पर्सन का आपने मैसेज रीड कर लिया है लेकिन सेम मैसेज जो है ग्रुप में आपने रीड कर लिया है तो उस पर्सन को पता चल जाएगा कि ग्रुप के अंदर आपने वो मैसेज रीड कर लिया है लेकिन एक्चुअल में नहीं किया है, तो काफी प्रॉब्लम में फंस सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से बहुत ही सिंपली सिर्फ एक ही मिनट के अंदर आप अपनी रीड रिसीट जो है ऑफ कर सकते हो। और इसको वापस अगर आपको ऑन करना है तो सिंपली इसको इनेबल कर दीजिए और बैक आ जाइए। By the way complete WhatsApp business का कोर्स चल रहा है कि कैसे आप व्हाट्सएप का यूज करके अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हो, अपने कस्टमर्स को डील कर सकते हो एक ही साथ सिर्फ व्हाट्सएप पे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, सारी वीडियोस देखो, एक भी मिस मत करना। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और अगर व्हाट्सएप से रिलेटेड कोई और आपकी क्वेरी है, कोई और चीज़ आप जानना चाहते हैं, किसी और सेटिंग के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप मुझे ज़रूर कॉमेंट बॉक्स में बताइए। I will definitely make a video on that. तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग।